आज इस वीडियो में हम देखेंगे रानी विक्टोरिया का एक कीमती वन क्वाटर आना और जानेंगे उसे पहचानने का सही तरीका विक्टोरिया की वन क्वाटर आना कॉइन इतने सालों तक बनाए जाते रहे हैं कि वो आज भी बड़ी आसानी से मिल जाते हैं एक लंबे समय तक बनाय जाने की वजह से उनमें कई बार कुछ ऐसी गलतियां भी हो गई, जिन्होंने कुछ सिक्कों को बहुत कीमती बना दिया. उन्ही सिक्कों में से एक है 1887 का One Quarter Anna. इस सिक्के के एक तरफ आपको देखने को मिलता है Victoria Empress का Portrait और दूसरी तरफ देखने को मिलता है Floral Design के बीच लिखा One Quarter Anna. उसके नीचे इंडिया और उसके भी नीचे सिक्के का Minting Year 1887. कॉपर मेटल से बने 6.47 ग्रैम्स के यसी के UNC कंडिशन में आज भी काफी अच्छी कीमत रखते हैं. और बात करें 1887 के One Quarter Anna की तो UNC कंडिशन में इस कॉइन के आपको मिल सकते हैं 1500 रुपे से लेकर 2000 रुपे तक. लेकिन ये कीमत सिर्फ UNC कंडिशन कॉइन की है क्योंकि कॉपर मेटल में इतने सालों बाद इतनी excellent कंडिशन का कॉइन मिलना एक rare possibility है. इसलिए UNC कंडिशन नहीं होने पर इस कॉइन की कीमत अचानक गिर जाती है और घटकर रह जाती है सिर्फ 100 रुपे से लेकर 300 रुपे के बीच वो भी very fine to extra fine कंडिशन में. तो ये थी 1887 के उन Victoria Empress 1 quarter आना कॉइन्स की कीमत जिने हम सामान्य कॉइन कह सकते हैं. वो इसलिए क्योंकि 1887 के इस कॉइन में एक असामान्य वेराइटी भी देखने को मिलती है. 1887 में ये वन quarter आना कॉइन्स बॉम्बे और कलकत्ता दो अलग-अलग मिंट से बनाए जा रहे थे. यानि की दो अलग-अलग टकसाल से बनाए जा रहे थे. पर बॉम्बे मिंट में कॉइन्स बनाते वक्त हो गई एक गलती. 1887 के वन quarter आना कॉइन्स पर 1886 की ओल्ड डाई का इस्तेमाल कर लिया गया. और साल 1887 में मिंट हो गए 1886 के कॉइन्स गलती बड़ी थी. इसलिए इसे सुधारने के लिए बॉम्बे मिंट ने एक पुरानी तरकीब लगाई. उसने 1886 के लास्ट नमबर 6 पर नमबर 7 रिस्ट करने का फैसला किया. इस प्रक्रिया को प्री डेटिंग कहा जाता है जिसके अंतरगत इयर के लास्ट डिजिट 6 पर डिजिट 7 की छाप लगा दी गई. कॉपर मेटल पर हुए इस इयर करेक्शन की वजह से 1887 के कुछ सिक्कों में नमबर 7 के पीछे आपको नमबर 6 का हलका स इंप्रेशन देखने को मिल सकता है और कुछ सिक्कों में नमबर 7 थिक यानि मोटा दिखाई देता है जिसे थिक 7 वेराइटी कॉइन भी कहा जाता है लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि ये गलती बॉम्बे मिंट से हुई थी और 1877 में ये कॉइन कलकत्ता और बॉम् तो आप कैसे पहचानेंगे कि आपके पास जो कॉइन है वो बॉम्बे मिंट का ही है उसके लिए आपको सिक्के के एर के नीचे बनी इस फ्लोरल डिजाइन को ध्यान से देखना होगा अगर आपको यहाँ दो लीव्स देखने को मिलती है यानि कि दो पत्तों के डिजाइन इस तरह देखने को मिलते हैं तो यह बॉम्बे मिंट का वन कॉटर आना है तो अब तक हमने 1887 के सामान्य वन कॉटर आना कॉइन्स की कीमत देख ली जो UNC कंडिशन में 1500 रुपे से लेकर 2000 रुपे तक है लेकिन अगर आपके पास 1887 का वो वन कॉटर आना है जिसमें इयर करे दिखाई देता है या फिर जिसमें ठिक 7 वेराइटी दिखाई देती है तो इस एक कॉइन के आपको मिल सकते हैं 20,000 रुपे से लेकर 30,000 रुपे तक UNC कंडिशन में लेकिन अगर ये कॉइन आपके पास UNC कंडिशन में नहीं है तब भी इस एक कॉइन के आपको मिल सकते हैं 8 से 10,000 रुपए तक depending on condition and market availability तो अभी अपने उन one quarter आना copper coins को निकालिए जिन पर बना है Victoria का portrait और चेक किजिए उनका year कि कहीं वो lucky year 1887 तो नहीं और हां, Bombay Mint के दो पत्तों को देखना मत भूलिएगा कैसा लगा ये वीडियो मुझे comment box में जरूर बताईए और अगर आप इस channel पर नए हैं तो subscribe का button और bell icon प्रेस करते जाएए जल्द ही मिलता हूँ एक और amazing वीडियो के साथ सिर्फ Indian Coin Tales पर